वेलो प्रेंड्स वेलकम टु मैज चैनल स्वसारी का आज हम बनाएंगे दही बड़े जो खाने में बहुत कसी होते हैं और यह बहुत ही सॉफट दही बड़े बने हैं हमारी ट्रिक से आप बनाएंगे तों सॉफट दही बड़े बनेंगे ये देखिए कितने सॉफ्ट है हमारे दही बड़े मुझ में डालते ही गायब हो जाएंगे इतने ही सॉफ्ट है होली में अगर दही बड़े नहीं बनाए तो क्या बना चलिए बनाते हैं दही बड़े दही बड़े बनाने के लिए यहां पर मैंने one cup डाल ली है और इसको one night के लिए भिगो देंगे यह देखिए हमारी दाल फोल चुकी है और अच्छे से इसको wash कर लिया है मैंने दो तिन पानी में यहाँ पे आप छिक्कल वाली भी डाल ले सकते हैं और उसका अच्छे से छिक्कल साफ करके यूज़ कर सकते हैं उरत की डाल है यह इसमें हम दो हरी मिर्च डालेंगे साथ से आठ पीस लैसन के डालेंगे पांच गराम अदरग डालेंगे इन सभी को मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे यह देखिए हमारी डाल ग्राइंड हो चुकी है अब इसको हमें फेट ना है अच्छे से ताकि हमारी डाल सॉफ्ट हो जाए और हल्की हो जाए इससे हमारे दही बड़े बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं हमारी डाल फूल चुकी है कि नहीं इसको देखने के लिए हमें एक बाउल में पानी रखेंगे और उसमें थोड़ी सी डाल डालेंगे और पानी में अगर उपर आ रही है तो समझे हमारी डाल अच्छे से फिट गए है यहाँ पर मैंने दो बॉयल के वए आलू लिए हैं इसको हम कद्दू कस कर लेंगे यह देखिए हमने कद्दू कस कर लिया है इससे हमारे आलू डालने से हमारे दही बड़े बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं इसमें एक चम्मच हींग डालेंगे एक चम्मच जीरा छोटा चम्मच थोड़ी सी धन्या पत्ती नमक स्वादा नुसार इन सभी को मिक्स कर लेंगे देखिए हमारे दाल मिक्स हो चुकी है यहां पर मैंने एक कढ़गी ली है उसमें ऑईल गरम कर लिया है डालकर अब दही बड़े बनाएंगे दही बड़े बनाने के लिए यहां पर पहले हाथों में पानी लगाएंगे अच्छे से फिर थोड़ा सा पीस लेंगे और फिर इसको सरकल सेब देकर हलका सा होल्ड करकर इसको आईल में डाल देंगे फिर से पानी लगाएंगे फिर उसका छोटी सी लोई लेंगे फिर सरकल सेब देकर छोटा सा होल करके डाल देंगे ऐसे ही हमें दही बड़े बनाने हैं ज्यादा पतले नहीं करने हैं हलका सा ठीक रखेंगे मोटे रखेंगे तो यह बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत फूलते हैं अब इनको हम दोनों तरफ सेख लेंगे मीडियम फ्लेम में यह देखिए हमारे दही बड़े बन चुके हैं अब इनको हमें एक प्लेट में निकाल लेंगे यहाँ पे मैंने पानी को हलका सा गुन गुना कर रखा है इसमें थोड़ी सी हींग डाल दी है थोड़ा सा नमक डाल देंगे और अपने दही बड़े डाल देंगे इसको पाँच मिनट के लिए डाल कर छोड़ देंगे पानी में यह देखिए मैंने हाफ केजी दही ली है और इसको हलका सा मथानी से मत लेना है दही में तड़का लगाने के लिए यहाँ पर मैंने एक तड़का पिन में ओइल डाला है ओइल को अच्छे से गरम कर लेंगे फिर हाफ टीस्पून हींग डालेंगे और हाफ टीस्पून जीरा डालेंगे अच्छे से चटका लेंगे चटकाने के बाद में अभी इसको हम दही में डाल देंगे और इसको प्लेट से ढख देंगे यह देखिए हमारा दही रेड़ी हो चुका है अभी इसमें हम दही बड़े डालेंगे हलका सा हाथों से दबाएंगे और इसका पानी निचोड़ देंगे बहुती सॉफ्ट हाथों से दबाना है वरणा दही बड़े फूट जाएंगे और फिर दही में डाल देंगे सारे दही बड़ों को दही से बंद कर देंगे और इसको 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ढखकर देखेंगे 10 से 15 मिनट हो चुके हैं हमारे दही बड़ी रेडी हो चुके हैं अब इनको हम सर्फ करने के लिए निकालेंगे अब इसमें थोड़ा सा नमक दालेंगे दही बड़ा मसाला डालेंगे और रेड चिली पाउडर डालेंगे और इसके उपर थोड़ा थोड़ा सा दही डाल देंगे अब हमारे दही बड़े रेडी हैं खाने के लिए अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, सेर और सस्क्राइब थैंक यू